इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है. हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले. अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उप्योग करते हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी पोजलोकेलिस कैपसूल सीनियर एक डॉक्टर के परचे की दवा है जिसका इस्तेमाल गेस्ट्रॉसोफेगल रिफलक्स डिजीज यानि की एसिड रिफलक्स आतों का अलसर और irritable bowel syndrome के इलाज में किया जाता है यह पेट में अतिरिक्ट एसिड का बनना कम करता है और पेट के एसिड को आहार नली में जाने से रोकता है पोजलोकेलिस कैपसूल सीनियर को डॉक्टर द्वारा सलाह दी गई खुराक और अवधी के अनुसार भोजन के साथ या बिना भोजन के लिया जाता है डोज आपकी कंडीशन और दवा के प्रती आपके रिस्पॉंस पर निर्भर करेगी डॉक्टर द्वारा निर्धारित अवधी तक इस दवा का सेवन जारी रखें अगर आप इलाज को जल्दी रोकते हैं तो आपके लक्षन वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिती और भी खराब हो सकती है अपनी हिल्थकेर टीम को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं क्योंकि वो दवाएं इस दवा को प्रभावित या इससे प्रभावित हो सकती हैं सबसे सामाने साइड इफेक्ट में चली आना पेट में दर्द, डायरिया यानि की दस्थ, पेट फूलना यानि की गैस बनना, कब्ज, सिर दर्द, कमजोरी और फ्लू जैसे लक्षन हैं इसलिए जब तक आपको यह पता न चल जाए कि दवा आपको किस प्रकार से प्रभावित करती हैं, तब तक ड्राइविंग या मानसे केकागरता की आवश्यक्ता वाली कोई भी गतिविधी न करें यह दवा लेने के दौरान शराब पीने से बचें क्योंकि इससे आपको अधिक नींद आ सकती है लाइफस्टाइल में परिवर्तन जैसे फाइबर युक्ट डाइट, ऐसे भूजन जो आपके लक्षनों को बढ़ा सकते हैं उनके सेवन से बचना, अधिक फ्लूइट का लेना और नियमित व्यायाम से बहतर परिनाम पाने में आपको मदद मिल सकती है इसे लेने से पहले, अगर आपको किड्नी या लिवर से समबंधित कोई बीमारी है तो आपको अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताना चाहिए अगर आप गर्भवती हैं, गर्भधारन की योजना बना रही हैं या स्तनपान करवा रही हैं तो भी आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और अल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद